नमस्कार व्यूअर्स, palko ki chhav सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन और अंशुमन को करना होता है वनवास को पूरा। जहां पर जो ये वनवास होता है ये पूरे छः महीने का मिला होता है, इन्हें गौशाला के अंदर रहना होता है। लेकिन यहाँ पर शिरीष आ चुका है जेल से बाहर, जहाँ पर वो सुमन और अंशुमन से लेना चाहता बदला, दोनों को मारने की कोशिश कर रहा होता है। अब यहाँ पर जैसे ही सुमन सभी पंडित जी जो भी नाना जी होते हैं सबको यहाँ पर लेकर आती है और फिर उन्हें भोग कराने के लिए जैसे ही देखती है कि यहाँ पर तो सारा सामान जल चुका है तो एकदम से चौंक जाती है। तो अंशुमन बोल देता है कि आप यहाँ से भूखे पेट नहीं जाएंगे, भोजन आपको करना होगा, इसके लिए मैं कुछ सामग्री लेने के लिए जा रहा हूँ, कुछ सामान लेने के लिए जा रहा हूँ। तो वहाँ पर जैसे वो घर से बाहर चला जाता है तो सुमन वहाँ पर भगवान जी को याद करके जैसे ही उस मटके में देखती है तो वहाँ पर चावल मिल जाते हैं और गाय से दूध निकाल लेती है। फिर वहाँ पर खीर बनाकर सभी पंडितों का भोग करवा देती है। तो वहाँ पर अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलता है, जहाँ पर अब छः महीने जल्द ही पूरे होते हुए नजर आएंगे, लेकिन इन छः महीनों के अंदर सुमन और अंशुमन की ज़िंदगी पूरी तरह तबाह होते हुए नजर आएगी। लेकिन यहाँ पर नन्दन भी जल्द ही सुधरने वाला है, जहाँ पर सुमन और अंशुमन नन्दन को सुधार कर घर वापस लेकर आते हुए नजर आएंगे। छः महीने बाद होगी फिर से सुमन, अंशुमन और नन्दन की वापस घर में एंट्री।